भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, पर्यावरण अध्ययन में मैंने आपको बताया था कि टॉप 50 क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। पूरे पर्यावरण अध्ययन से जो मोस्ट टॉप 50 प्रश्न होंगे हम उनको डिस्कस कर रहे हैं। इस सीरीज में मैं पहले मैं 10 प्रश्न आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। आज की ये दूसरी वीडियो है, आप देखना कितने उम्दा लेवल के प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूं। हर बार यही प्रश्न आपकी परीक्षा में रिपीट होते हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह है, विद्यालय में शिक्षक का परम मित्र किस सहायक सामग्री को कहा गया है? यानी कि ऐसा कौन सा टीएलएम है जिसको हम टीचर का मित्र कहते हैं? परम मित्र, टीचर का परम मित्र कौन सा टीएलएम है? चार्ट पेपर है, श्यामपट है, प्रोजेक्टर है या फिर प्रयोगशाला? चलिए नीचे कमेंट्स करके अपना आंसर बताइएगा। इस वीडियो में मैं 10 ऐसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस करूंगा। इसमें से आपके कितने सही हैं नीचे कमेंट्स करके मुझे आंसर जरूर बताइएगा। इसमें से जिन जिन प्रश्नों के जवाब आपको नहीं आते हैं या फिर किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट हो तो वो भी आप पूछ सकते हो, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। शिक्षक का एक परम मित्र यानी कि फास्ट फ्रेंड किसको कहते हैं? वो कहते हैं हम दोस्तों श्यामपट को। जो ब्लैक बोर्ड होता है उसको शिक्षक का परम मित्र कहा जाता है। पहले वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 2 है, याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि विद्यालय में सामाजिक, राजनीतिक आदि नवीन सूचनाएं व समाचार कहां प्रदर्शित किए जाते हैं? यानी कि विद्यालय में ऐसा कौन सा स्थान है जहां पर नए नए समाचार, सूचनाएं, सामाजिक और राजनीतिक जो न्यूज हैं वो प्रदर्शित की जाती हैं। उसको क्या बोलते हैं हम? फ्लेनल बोर्ड बोलते हैं, बुलेटिन बोर्ड बोलते हैं, ब्लैक बोर्ड पर ये सूचनाएं लिखी जाती हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर। दूसरे वाले का, दूसरा यानी कि बारहवां, हम बारहवें प्रश्न पर पहुंच चुके हैं। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर 2 है। आपने देखा होगा सीबीएसई बोर्ड हो चाहे फिर कोई भी बोर्ड के अच्छे आपने स्कूल्स देखे होंगे, उसमें जब आप एंटर करते हो तो शुरुआत में ही गेट के अंदर ही आपको एक बुलेटिन बोर्ड दिखाई देगा, जहां पर कई सारे न्यूज, जो भी इंफॉर्मेशन है, चाहे वो सामाजिक हो, राजनीतिक हो, सारी चीजें जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो बुलेटिन बोर्ड पर चिपका दी जाती हैं। एक पेपर होगा, एक पिन होगी, पिन से पेपर पर चिपका दी जाती हैं, उसको बोलती हैं दोस्तों बुलेटिन बोर्ड, है ना। तो बारहवीं का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 2 है।
किसी क्षेत्र से संबंधित व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करने के लिए एक अध्यापक को किस विधि का उपयोग करेगा, यानी कि किस विधि का उपयोग करना चाहिए टीचर को अगर टीचर किसी क्षेत्र से संबंधित व्यवहारिक ज्ञान बच्चे को प्रदान करना चाहता है। चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। प्रयोग विधि का प्रयोग करेगा वो, प्रोजेक्ट मेथड यानी कि प्रोजेक्ट विधि का यूज करेगा, सर्वेक्षण मेथड यानी कि सर्वे मेथड का वो प्रयोग करेगा, या फिर समस्या समाधान विधि का वो प्रयोग करेगा। कोई एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र से संबंधित व्यवहारिक ज्ञान, उस क्षेत्र से संबंधित व्यवहारिक ज्ञान बच्चे को बताना है तो टीचर किस विधि का प्रयोग करेगा। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 3 है, सर्वेक्षण मेथड। इसको बोलते हैं सर्वे मेथड, हिंदी में बोलते हैं सर्वेक्षण विधि। इसका मतलब यह है कि सर्वे करवाया जाता है बच्चों से, उस स्थान पर ले जाया जाएगा, उस स्थान का भ्रमण करवाया जाएगा, तभी तो उसको व्यवहारिक ज्ञान, ज्ञान मिलेगा उस क्षेत्र से बच्चे को। तो सबसे बेस्ट है सर्वे मेथड। जैसे कई सारी कंपनी आपने देखी होंगी, सर्वे किए जाते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से सर्वे किए जाते हैं, और कई सारी कंपनियां हैं वो लोगों से अपने सर्वे करवाती हैं। तो उसमें क्या है, कंपनी को पता लग सके कि उस क्षेत्र का ज्ञान के कैसा है, उस क्षेत्र के व्यवहारिक ज्ञान को गवर्नमेंट समझ सके, इस वजह से सर्वे करवाए जाते हैं। इसीलिए आंसर क्या होगा, सर्वेक्षण मेथड यानी कि सर्वे मेथड। परियोजना विधि के जन्मदाता कौन है? परियोजना विधि को बोलते हैं प्रोजेक्ट मेथड। तो प्रोजेक्ट मेथड के फादर कौन है, बताइए नीचे कमेंट्स करके अपना आंसर। जॉन डीवी हैं, स्टीवेंसन हैं, एच आई आर्मस्ट्रॉन्ग हैं, या फिर किलपैट्रिक हैं। देखिए जॉन डीवी, जॉन ड्यूवी तो उसमें हम बाल विकास में पढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने आपको इससे पहले जो हमारी वीडियोस बनी हैं वो आप देख लेना, उनकी प्लेलिस्ट भी अलग से है। तो उसमें मैंने आपको प्रोजेक्ट विधि बताई है, प्रोजेक्ट विधि के कितने सोपान हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर चुका हूँ। और पर्यावरण अध्ययन की जो विधियां हैं उसमें भी मैं इसको डिस्कस कर चुका हूं। तो आप डिटेल में जानने के लिए थोड़ी सी 5-6 वीडियोस बाद ही आपको एक वीडियो मिल जाएगी पर्यावरण अध्ययन की विधियां, तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको परियोजना विधि के बारे में सब कुछ पता लग जाएगा। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 4 है, किलपैट्रिक को प्रोजेक्ट मेथड का जन्मदाता कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, पर्यावरण विज्ञान के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, तो जो इकोलॉजी साइंस है उसके अंतर्गत हम क्या पढ़ते हैं? वायु, जल और भूमि के बारे में पढ़ते हैं पर्यावरण विज्ञान में। हम जीवों की प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ते हैं, पर्यावरण प्रदूषण के बारे में पढ़ते हैं, या फिर इन सभी के बारे में पढ़ते हैं। हम पर्यावरण विज्ञान में किस चीज को पढ़ते हैं? वायु, जल, भूमि, जीवों की प्रक्रियाएं, पर्यावरण प्रदूषण, या फिर उपर्युक्त सभी।
चलिए अपना आंसर नीचे कमेंट्स कर दीजिएगा और मैं इसका आपको आंसर बता देता हूं। इसका जो आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर फोर। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, उपर्युक्त सभी। हम पर्यावरण अध्ययन, पर्यावरण विज्ञान के अंतर्गत सारी चीजें पढ़ते हैं, वायु के बारे में पढ़ते हैं, जल के बारे में पढ़ते हैं, भूमि के बारे में पढ़ते हैं, जीवों के बारे में पढ़ते हैं, पर्यावरण में प्रदूषण हो रहा है उसके बारे में पढ़ते हैं। तो पर्यावरण विज्ञान में हम ये सारी चीजें पढ़ते हैं। इस वजह से पंद्रह वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इसको पढ़िए ध्यान से। पर्यावरण विज्ञान के जैविक पहलू के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों। पर्यावरण विज्ञान हमने अभी पढ़ा, उसमें जैविक पहलू के अंतर्गत कौन सी चीज पढ़ेंगे हम? जैविक पहलू यानी कि जो चीजें जीवित हैं। अब देखिए ऑप्शन पढ़िए, वायु, जल, भूमि, वही ऑप्शन है, पशु पक्षी, सूक्ष्म जीव आदि, पर्यावरण प्रदूषण, वन उन्मूलन। अगर बात करिए ये सारी चीजों की तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे दोस्तों पर्यावरण के, पर्यावरण विज्ञान के अंतर्गत। अब इसमें पूछ लिया गया है जैविक पहलू। मैंने आपको दो पहलू बताए थे पर्यावरण में, एक जैविक पहलू और एक अजैविक पहलू। जैविक पहलू में मैंने आपको बताया था कि जिन जीवों में जान होती है उनको जैविक पहलू के अंतर्गत रखते हैं, और जान में किस में होगी? पशु पक्षी में होगी, सूक्ष्म जीवों में होगी। इस वजह से सोलहवें का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर टू है, पशु पक्षी और सूक्ष्म जीव। सह संबंध से तात्पर्य है, सह संबंध होना मतलब आपस में संबंध होना। जैसे आपने देखा होगा, आपने सुना होगा कि जो बगला है, बगुला है वो भैंस की पीठ पर बैठता है, तो क्या कारण है? तो आपने देखा होगा सहजीवी संबंध है उनके बीच। तो जो सह संबंध है, ये एक टर्म है सह संबंध, इसका क्या मतलब है? विभिन्न विषयों के अलग अलग अध्ययन करना, किसी एक विषय का अध्ययन करना, विभिन्न विषयों की पारस्परिक अध्ययन से, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए नीचे कमेंट्स करके अपना आंसर बताइएगा कि सह संबंध से क्या मतलब, क्या तात्पर्य है कि विभिन्न विषयों को हम अलग-अलग करके पढ़ेंगे उसका मतलब है, या फिर किसी एक विषय के बारे में हम पढ़ेंगे तो वो सहसंबंध के अंतर्गत आ जाएगा। हम बहुत सारे विषयों को पढ़ेंगे और पारस्परिक तरीके से, पारस्परिक उनका मतलब एक साथ उनका संबंध करते हुए, उन, उनमें, उनमें संबंध करते हुए उनका अध्ययन करेंगे। तो चलिए आंसर आपको मिल चुका होगा। आंसर इसका है ऑप्शन नंबर थ्री। सहसंबंध में हम कई सारे विषयों के बारे में पढ़ते हैं और, और उनका पारस्परिक अध्ययन करते हैं, है ना। पारस्परिक उनका लगातार उनका संबंध किस तरह से है उस तरह से हम उनका अध्ययन करते हैं, उसको बोलते हैं दोस्तों सहसंबंध। याद रखिएगा। पर्यावरण शिक्षा का पाठ्यक्रम होना चाहिए, जो EVS है उसका पाठ्यक्रम होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? एक समान होना चाहिए, यानी कि सभी को एक समान होना चाहिए, सभी क्लास में सभी आयु स्तर के बच्चों के लिए सबको एक समान ईवीएस की शिक्षा दी जानी चाहिए, या फिर हमें आयु के अनुसार बच्चों को पर्यावरण की शिक्षा देनी चाहिए आयु के अनुसार, या फिर शैक्षिक स्तर के अनुसार हमें, यानी कि बच्चे का आईक्यू कितना है, जो इंटेलिजेंस क्वेश्चन है उसकी बुद्धि लब्धि कितनी है, उसका शैक्षिक स्तर कितना है, उसके हिसाब से हमें पर्यावरण की शिक्षा देनी चाहिए, या फिर आयु और शैक्षिक स्तर के अनुसार हमें पर्यावरण की शिक्षा देनी चाहिए। बताइए। देखिए, पर्यावरण की शिक्षा एक समान तो दे नहीं सकते क्योंकि बच्चे अलग अलग होते हैं। आयु के अनुसार दे सकते हैं, बोल सकते हैं कि आयु के अनुसार दे सकते हैं, क्योंकि ईवीएस में जो क्लास फाइव में जो सिलेबस है वो अलग है, क्लास सिक्स में अलग हो जाता है, क्लास टेन में अलग है। शैक्षिक स्तर के अनुसार भी होता है, जैसे आपने देखा होगा फिफ्थ क्लास की ईवीएस कक्षा तीन में तो नहीं पढ़ाई जाएगी, तो ये भी है। लेकिन आप इस ऑप्शन को देखिए, फोर्थ वाले ऑप्शन को देखिए, एक ट्रिक आप याद कर लीजिए कि जो ऑप्शन अपने अंदर बाकी दो या दो से तीन अन्य ऑप्शन को भी ले लेता है, ज्यादातर जो टेट परीक्षा में वही आंसर होता है। अब इसमें देखिए फोर्थ वाले में क्या है, आयु और शैक्षिक स्तर, इन दोनों के अनुसार पर्यावरण की शिक्षा का पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए। बच्चे का आयु स्तर भी ध्यान रखना चाहिए, बच्चे का शैक्षिक स्तर भी इसमें ध्यान रखना चाहिए। तो इस वाले का अट्ठारह वाले का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर। अट्ठारह वाले का जो आंसर क्या है वो ऑप्शन नंबर फोर है। चलिए उन्नीस वाला प्रश्न देखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्च स्तर पर या फिर इन सभी स्तरों पर। इसका आंसर आप में से कई सारे लोग गलत करने वाले हैं। पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए दोस्तों, इसका जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूं। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर वन है। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए। अब आप बोलोगे कि सभी स्तर पर मिलना चाहिए, तो माध्यमिक स्तर पर तो पर्यावरण पढ़ाई जाती है, उच्च स्तर पर भी पढ़ाई जाती है। प्राथमिक स्तर से भी हमें अच्छे से बच्चों को क्या है पर्यावरण वो है पढ़ानी चाहिए, है ना। तो प्राथमिक स्तर पर क्या है पर्यावरण में, पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए। उन्नीस वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर वन है। लास्ट प्रश्न देखिए, आधुनिक वैज्ञानिक युग में विश्व की गंभीर समस्या है। आज के समय में पूरी दुनिया की सबसे बड़ी समस्या क्या है? पर्यावरण प्रदूषण है, गरीबी एक बड़ी समस्या है, बेरोजगारी समस्या है या फिर भिक्षावृत्ति समस्या है। अब देखिए समस्याएं सारी हैं, लेकिन इनमें से हमें देखना है कि सबसे बड़ी, सबसे भयंकर समस्या क्या है। तो इसका जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूं। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर वन है। पर्यावरण प्रदूषण की जो समस्या है बहुत ज्यादा भयंकर समस्या है ये। पर्यावरण का क्या है, प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, लोगों का जो जीवन है, जो लाइफ टाइम है, वो आपने देखा होगा पहले लोग हंड्रेड प्लस जीते थे, अभी ये किस पर आ गया है, एट्टी, सेवेंटी टू एट्टी पर आ गया है। अब लोग सत्तर से अस्सी साल तक जीते हैं केवल। तो पर्यावरण में प्रदूषण हो रहा है, उससे कई सारी बीमारियां होती हैं। आपने देखा होगा कितने लोग बीमार रहते हैं, कितनी सारी बीमारियां हैं। सांस जो हवा है सांस लेने के लिए वो भी शुद्ध नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है पर्यावरण प्रदूषण की, और इस वजह से बीस वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर वन होगा। दोस्तों आपको कैसे लगे ये प्रश्न इस वीडियो के नीचे कमेंट्स करके बताइएगा। इस तरह के और सारे प्रश्न भी आपको मिलेंगे। आपको करना क्या है, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, उसके बराबर में जो बेल आइकॉन बन के आता है उसको ऑल पर सेट कर लीजिए, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से टाइम मिलते रहें। और वीडियो पसंद आई है इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।